कीा तो कि यह दोस्तों कैसे हो आप उम्मीद करते हैं सब बैच्चे होंगे आज फिर इतिहास के आवाज चेनल पर आपका सवागत है जी हाँ आज हम आपको दिखाने जा रहे हैं सरसावा का टिला वो सरसावा का टिला जो की काफी हजारों सालों से परचलित है इसके अतिहास क्या है आज हम उसके बारे में भी बताएंगे सहरनपुर का एक कस्बा सरसावा माने जाता है और साहरन्हृる जो जीला माने जाता है उत्तरवर्देशका एक जीला माने जाता है सरसावा के आज पास नकूड और गंगो जो के चोटे-चोटे साहरन्हृ angry किस्वे है इतने चोटे भी नहीं है लेकिन इनका भी एक इतिहास अगर यहाँ इन कस्पों के अंदर खुदाई की जाए कि जो उस समय के जो खुदाई के दोरान प्राचीन बरतन वगेरा इसम मिलते थे तो वहाँ पर देखने को मिलते हैं जो नकुड, सरसावा और गंगो यह महाबारत कालीन से भी पहले काईन के तिहास है, महाबारत कालीन के जो आवसेस है वे इनके दर देखनों को मिलते हैं तो चलिए आज हम आपको सरसावा का टिला दिखाने जा रहे हैं, तेकि सरसावा का टिला आप देख सकते हैं, कितना उंचाई पर है, यह देखी यहां पर लोग बहुत ही दूर दूर से घूमने के लिए आते हैं तो आए हम रूबरो कराते हैं उन्चाई पर जाकर इस सरसावक के टीले का क्या है इसका तिहास इसके बारे में आज हम आपको बताते हैं तो जैसे कि आज हम इसके उन्चाई पर जा रहे हैं इस पर बहुत ही मतलब ऐसा लग रहा है जैसे कि पाड़ी नूमा हो देखिए इस पर फिलाल बहुत ही घास जमा हुआ है यहां पर मतलब जो सरसावक के वासी है वो बेंश चराने और मतलब पसू पसू चराने के लिए यह जरूरत करेंगे जी हां इसके बारे में आप कुछ अपने बड़ों से आपको कुछ जानकारी है किसका बनाय हुआ था कुछ ऐसा भी सुनने को मिलता है ऐसा भी यहां पर सुनने को मिलता है कि यहां पर किसी कोई राजा था जो की बहुती जुल्म क्या करता था बहुती अत यदि आज भी यहां पर दे के खुदाई की जाए या बारिज अधिक बारिश होने के कारें यहां से प्राचीन समय के आवसेस निकलते रहते हैं जिन निकलते हैं तो मतलब क्या की निकलिया बैसे मतलब यहां से रोडी और इंटा लिखेंगी पहले कुछ पुराने जमाने के प्राची तरह दिखा हो मतलब अच्या प्राचीन जमाने के परेसे छोट छोटे लिखेंगी अब जासा कुछ नहीं आसा तो अब यह है का नाम है इसमें रोडे पत्थर इंटा हैं नहीं मतलब जैसे कि पुराने समय के आवसेस यहां से निकले तो तो मतलब सरकार को दिखा हैं यहां कि जड़न सरसावा वासियों नहीं अपने इंडर्म कर लिया नहीं यह पुरत्यति वाग अंदर में तो जब यहां से कोई ऐसी चीज निकल जाती है तो पुरत्यति वाग नहीं कि यहां नहीं मतलब वह बस यह के वासी रख लेगते हैं नहीं मतलब जैसे कि जो है इस पर मतलब बहुत सी जंग हो जो पुरतित्वाग में उनका सहजोगी हूँ अच्छा आप देखिए यह कह रहे हैं कि जो पुरतित्वाग के जो इन पर है यह बता रहे हैं नहीं को आपको तो आपको तो इसकी जानकारी बहुत अच्छी होगी तो मतलब जैसे कि यहां से तो मतलब कोई घर बनाने की कोई अनुमति नहीं है कोई अनुमति कोई अनुमति यहां पर नहीं हो जो यह सारी चीज़ दिख़ाओ यह जो अच्छे यह बुल्ग्ट जाएक यह सब बंद जाए हुगा कितनी मतलब उसमें होगा मतलब अंदाद से कितनी मतलब होगा 120 बिगे में 120 बिगे का हाँ थे के 120 बिगे का बता रहे हैं कितना लंबा मतलब अगर हम बात करें उस राजा के तो कितना लंबा मतलब जमीन उसके अंडर में होगी किले के अंदर होगा अनुमान है तो मतलब जैसे कि हमारे दूसरे बड़े असलाम वालेकूं वैसे तो जाना रही है हमें भी चुप रहना चाहिए जाने समय तो जैसे कि मतलब यहां से लोगों की सिर्फ कावती है तरह तरह की कावते बनी हुई है क्योंकि उस्ताइम हम नहीं थे ना हमारे बड़े थे तो सुनने मात है कि यह बाद सका कोई किला था और वह जालिम था कोई तो कुद्रतना उसे प्लेट दिया तो इसलिए तिल्ला वन्गा था लोग आते भी है जाते भी है कोई नुक्सान नहीं ना किसी को यहानी होती है मतलब इसके बारे में मतलब ऐसा देखनों को मिलता है वैसे तो यहां पर बहुत दूर-दूर के लोग घूमने के लिए हाँ काफी आते हैं हाँ इसकी जानकारी लेने के लिए आते हैं पुरा तत्व युबा की टीम भी आती रहती है और वो अपना जो है ना सर्दी के मौसम में एकसर साहिज भी करते हैं यहां पर अपनी बिल्ट का यहां वैसे तो इसकी कोई तारीक नहीं है को यहां तक बात क की जाए तो कम से कम 2000 साल से पहले ही है जहां तक बात की जाए हाँ हाँ अभर हम बात करें तो देखे मतलब मुहम्मन अल्ला के रिसूल सल्लाव लुग मतलब तो कुछ मतलब इसलाम धरम के अंदर है कि 1400 साल जब से उनकी उमत है तब से तो किसी चीज को कोई पल्टा नहीं सबसे तो जमीन नी पल्टी मतलब को हैसा नी पलता पहले दूसरे नभीयों की उमत में था मिरे मतादम सार जै हमारे जो नभी थे हज्यत मुहम्मद सब्सक्राइब की थी कि मेरी जो उम्मत है अगर वह जिल्म भी करने लगे जिल्म के ओपर भी कायम हो जाए तो उन्हें ने यह बोला था कि भाई जो है ना मेरी उम्मत को दुन्या के अंदर उसवां करना बाद में चाहे आक्वां को ना कुछी कोशी लिए जे जो उम्मत है आए तक सेफ है आए करद नहीं है आज तक यह हैं अगर यह दूआ ना करते तो कोई बंदर बनता कोई खंजीर बनता जैसे किताबों के अंदर है और अजाब भारी भारी आजब आते हैं लेकिन यह उसका रहम है मालिक का और यह उसके रसूर लएश्की दूआ है तो आज तक जो से देखिए कितना किसी भी धर्म के दर्म कोई भी धर्म हो हिंदू हो मुस्लिम हो कोई भी धर्म हो तो धर्म जो है धर्म का पढ़ने वाला या धर्म किसी को गलत मार्ग नहीं बताता किसी को गलत संदेश नहीं देता लेकिन ये तो वह लोग है जो बस ना जाने कैसी कैसी बात करते रहते हैं जो कि बस अपने मतलब को तौने जो आते हम इस प्रीन को उपर तक दिखाएं से नहिंट मतलब आप देखकें मतलब कैसे कैसे यहां पर बने हुए है इंटिस दon यहांod भी निकलती ओगी वैसे जी जी इंट तो इसे काफी निकलती होगी ठीक है बक्रिया देखें चर रही है और मतलब देखें ठीक है हम उपर से दिखाएंगे कितना अच्छा माहल है एक नीम का पीड था जी नीम का पीड था जी और इसकी सारी ज्यड़ें ऊपर रखी वी ती जी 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 और कितना ही जी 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 और इसके ओपर मजार भी है किल्गिल साहब की मजार है लोग वहां चिद्दर भी चड़ाते हैं जाड़ भी चड़ाते हैं और जुम्रात को वहां चिराग भी जलाते हैं इसके ओपर चाया कोई नहीं है जी और तालाब भी है और इसके अंदर गार भी है तो जैसे कि अमर्बब साभ की अधिया है, उसके बाद की बनाई हुई है, नई, ये पहला ही है, उसी समय का है, उसी समय का है, शामने मखदूम साभ है, ये किली-कली साभ है, दोनों यहीं रहते थे तो जैसे ही जुलम आया तो यह वह धर चले गए और यह कहीं जो एन्ट अफनाए गई यह बजा रहे हैं तो आप दिखा सकते हैं यह कह रहे हैं कि उस समय की यह दिवार हुआ करती थी यह देखे जो आपको रोड़ा नजर आ रहा है कि कितना मजबूत तरीके से आ रहा है बिल्कुल मतलब देखिएगा दिखाईए सको दिखाईए यहां से ठीक है यह देखिए और यह प्राचिन तत्यों वह उसी समय का है जब से यह हो गए ठीक है यह बता रहे हैं यहां पर मतलब की बहुत ही बड़ी बड़ी इंट निकला निकला करती थी अब नि पर आप देख सकते हैं हम उन्चाई पर आ गया है और यह देखिए सरसावा कितना निचे में तरसावा कितना मतलब नीचे महारा है यह मरकज और जमा मस्जिद भी दिखाऊ बढ़ी जूम करके ठीक है यह देखो दोर तक कितना फैला हुआ है अगर हम एक दिन भी लगाइस अच्छा वह उधर आप क्या रहा होगा अगर हम कितनी उंचाई पर रहा होगा अच्छा यह देखिए कि तो मतलब अगर उस समय का जो किला होगा यहां पर तो कितनी उंचाई पर बनाओगा आप देख सकते हैं जिसका आज इतने हजारों सालों बाद भी सरसवा आज भी मतलब बल्कि हिंदुस्तान की आजाद है हिंदुस्तान कितनी तरक्क दूमें तो भी इसका गूम ने सकते इतनी वह उंचाई पर यह इतने बिगे में यह ए यह देखेगा ठीक है और देखे का सरसाव आई दर से मतलब कितना नीचे मेहरा यह देखे ठीक है यह हमारे साथ भाई यह देखो यह मतलब यह आते रहते हैं क्या नाम है भाई और क्यानम पर रहे हैं बखरत चुरा रहे है मतलब ऐसा तो हवा बहुत अच्छी ना रही है यह कि क्या इंजॉए होता होगा बश्तुन जी अबकिवे यह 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 आपे और यह बाई दागर पताक बुराते हैं पताक कैसे उड़ती अच्छ है बताओ यह मतलब हवा पढ़ तो पर लोग है और करनी होती है मुझार फगैरा सब होते हैं तो आपनी खाट़ चार पर यहां पर ले आई है लिया थे लाते था यह आपके दोड़ा करता है अच्छ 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 यह बताओ क्या नम जैसा कि वह बताते हैं लोग कि वहां मत जाना भूत है मतलब कुछ जैसे जिए बतले हैं तो तो तालाब बता रहे थे हो तालाब कहा है वो यह जो है यह बीच में तालाब है यह आप देख सकते हैं यह जो बीच का इस्सा है यह देख सकते हैं यह वहापे तो हम जानी सकते दिखाएंगे ठीक है अरे यार यहां पर कुछ बनावाब चलो दिखाएंगे तो देखें उत तालाब है ठीक है और थोड़ा सा हम इदर भी दिखाएंगे जमा मस्जिद है यह मस्जिद भी आगी बहुत पुरानी होगी ठीक है य देखें कितना मतलब अच्छा एक नजारत आ रहा है यहां से ठीक है यह देखें कितना मतलब बहुत ही और आप इसको दूर तक दिखाएंगे देखें मतलब कहां तक दूर दूर से यहां पर लोग आते हैं मीडिया वाले भी आते होंगे हमारी तरह मतलब हैं खुब देखत है इसके बारे में बताते है कि कि है ऩूस- नेंकिटर जमना श सब्सक्रार में बिलए तो निदिए अखी यहां से जमना अगर की चिंघानी नजर आती है हम यह देख है यह जो बीच का हिस्टाय से यह तालाव देखें बस और तो खुछ है यहां देखें, वहां पे थोड़ी से उचाही हो रहा है, अगर हम चले आज़ा थोड़ी से दूरलग हो जाए, ठीक है, यहां पे मतलब देख सकते हैं, तो कितना मतलब अच्छे नजरा है, थोड़ा इधर को दिखा देबाई, ठीक है, यहां से आप देख से, देखें, नीचे में अगर हम मतलब और यह जो नीचा है यह दर क्या है यह जो नीचा सारा है अच्छा गर है इसी तरह अच्छा इसके चारो तरफ घर है अच्छा कुछ लोग कहते हैं कि राजा सिरस्पाल थे सुना है अपने देखी यह भाई कह रहे हैं कि राजा सिरस्पाल थे सुना है तो उसके बारे में क्या कावत है अच्छा इतना मतलब है नहीं नालिज नहीं है इनको इतनी नालिज नहीं है चलो राजा सिरस्पाल के बारे में बताते हैं कि यह पर राजा सिरस्पाल का था और क कि राज़ा सिरस्पाल की दुओरा ही सकती का नाम सरसावा पड़ा देख सकते हैं आई ये थोड़ा इधर को दिखा दें बऎर देखें नीच दिखाएं यह यह से ठीक है यह देखें देखो मतलों नीचे दिखा ले देखें और अगर हम बात करें देखिये मतलब आप देख सकते हैं यह देखिये मतलब कितना अच्छा नजह आ और यह हमारे साथ जो हम इसके सुरत भी आपको दिखाएंगे दिका देवाई हमारे तरशको को यार ठीक है यह बाइक देखिए यहां पर यह देखिए यार आप मेरे में आ रही हो तोड़ा इधर लो ठीक है यह देखिए बहुत अच्छा मतलब नजारा देख सकते हो आप यहां लेकिन में आक बात आप लोगERS से क्या देना चाहता हूं कि यह हमारे इतिहास है और हमें अपने तीहास के रखत करनी चाहिए थाए इतिहास ही हमारी पैचान है अगर मेरे क्या इखा से सरसावा दूर दूर लघ फेमस है तो इसी टीले के मुताबग हो हैं दूर दूर तक सरसावा का टीले किताबों में भी ज़िपा खकर है कि हाँ मतलब सरसा बहुत आदम nectar संर और आते होंगे इसके बारे में हम आपके फिर कभी जानकारी देंगे, यहां कि सारी चीजे दिखाएंगे, फिलाल समय थोड़ा कम है, और हमारे जो भाईयों ने हमें जो जानकारी दी, बहुत इच्छी जानकारी दी, और दूसरा, फिर हम दिखाएंगे यहां से, कभी आएंगे, फिर दिख खाएंगे तो आज के लिए इतना ही इसकी हम जो और वीडियो है वो चैनल के डिश्कोप्रेशन में दे देंगे चैनल सस्क्राइब करें लाइक करें कमेंट करें और बने रहें इतिहास की आवाज पर धन्यवाद